Deoria के फतेहपुर गांव में Akhilesh Yadav आज पहुंच रहे हैं, लेकिन उनके पहुंचने के पहले लगभग आधा किलोमीटर की सड़क जो खराब थी, जहां पर सड़क नहीं था, उस सड़क को कह सकते हैं कि रातों रात पीडब्ल्यूडी के विभाग ने बना दिया। अब इसके बाद Akhilesh Yadav फतेहपुर में आ रहे हैं, चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात है और पूर्वांचल के Yadav, उनके कार्यकर्ता, समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता, तमाम कार्यकर्ता वहां पर इकट्ठा हो रहे हैं, वहां पर जुट चुके हैं। और आप कह सकते हैं कि एक प्रकार से Akhilesh Yadav के समर्थन में वहां पर उनके पार्टी के लोग इकट्ठा हो रहे हैं। और आप इसको इस नजरिए से भी देख सकते हैं कि यह एक प्रकार का शक्ति प्रदर्शन है। गोरखपुर से फतेहपुर तक सड़क मार्ग से Akhilesh Yadav का काफिला निकलेगा और जब काफिला निकलेगा तो चप्पे-चप्पे पर पुलिस रहेगी, कोई Akhilesh Yadav को छू ना पाए, इस बात का पूरा ख्याल रखा जाएगा। आगे आपको हम पूरी खबर बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। फतेहपुर गांव में बताया जाता है कि लगभग 500 मीटर की एक सड़क थी, वो 500 मीटर का सड़क बना नहीं था, लेकिन Akhilesh Yadav के वहां पर पहुंचने के पहले उस 500 मीटर की सड़क को अचानक बना दिया गया। इसके बारे में कहा गया कि टेंडर पहले से हुआ था, सड़क को बनाना था और टेंडर हुआ था तो इसीलिए बनाया गया। लेकिन कहा जा रहा है कि Akhilesh Yadav उस गांव में पहुंचने वाले थे, इसीलिए प्रशासन ने आनन फानन में लगभग आधा किलोमीटर फतेहपुर गांव में जाने वाली सड़क को आनन फानन में बना दिया। अब इसके बाद वहां पर जो पूरी की पूरी लड़ाई बन चुकी है Yadav बनाम ब्राह्मण की, वहां पर Yadav जो Akhilesh Yadav के कार्यकर्ता हैं, आप यूपी तो छोड़ दीजिए, जो उधर का सीमा का पूरा का पूरा इलाका है बिहार का, उधर के Yadav भी Deoria पहुंच रहे हैं और एक प्रकार से शक्ति प्रदर्शन आप कह सकते हैं कि वहां पर Akhilesh Yadav का, और दूसरी बात कि Yadav समाज के एकजुटता का शक्ति प्रदर्शन हो रहा है। Akhilesh Yadav वहां पर जाएंगे, वहां पर वो दोनों परिवारों से मुलाकात करेंगे, मतलब कि प्रेमचंद्र Yadav के परिवार से भी मिलेंगे, सत्य प्रकाश दुबे मतलब कि जो ब्राह्मण परिवार है उस परिवार के लड़के से भी मिलेंगे। दोनों परिवारों को जो दुख की घड़ी है, इस दुख की घड़ी में दोनों परिवारों के सामने अपना शोक व्यक्त करेंगे। लेकिन इन तमाम चीजों के जड़ में आप देखेंगे तो जड़ में वही ब्राह्मण बनाम Yadav की राजनीति है।
ब्राह्मण बनाम यादव की राजनीति कैसे बनी, तो आरोप लगा कि यादव पक्ष पर जानबूझकर जो योगी आदित्यनाथ की सरकार है वो कार्रवाई कर रही, चाहे मकान जो कहा जा रहा है कि नोटिस जारी हो चुका है उस पर बुलडोजर चलेगा, उस मकान को तोड़ने को लेकर कार्रवाई हो, या प्रेमचंद्र यादव को भू माफिया बता देने का पूरा का पूरा मामला हो। कहा गया कि यह सब कुछ इसलिए क्योंकि प्रेमचंद्र यादव यादव थे और इसके कारण केवल एक तरफा कार्रवाई हो रही है और इस कार्रवाई में समाजवादी पार्टी के यादव नेता बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं और दूसरी तरफ से भारतीय जनता पार्टी के ब्राह्मण नेता। अब आज वहां पर देखते रहिए कि देवरिया में क्या कुछ होता है, लेकिन अखिलेश यादव देवरिया में सड़क मार्ग से जाएंगे, उनके लिए 500 मीटर लंबी सड़क जो नहीं बनी थी उस सड़क को तत्काल बनवा दिया गया, क्योंकि वहां पर समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव जाएंगे तो शायद मन में प्रशासन के बात रहा हो कि Akhilesh Yadav टूटी सड़क देखेंगे तो सरकार के खिलाफ कुछ और बोलने का मौका मिलेगा। बाकी आपकी इस पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और अपडेट आएगा सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।